2017 के बाद से उत्तर प्रदेश में टूरिज्म के क्षेत्र में काफ़ी बदलाव हुआ है। बदले हालात में देश दुनिया के पर्यटकों का रुझान भी उत्तर प्रदेश में बढ़ा है। सरकार का मानना है कि पर्यटन बढ़ेगा तो लोगों को रोजगार मिलेगा और सरकार के राजस्व में भी बढ़ोतरी होगी। इसी कड़ी में यूपी के सभी नेशनल पार्क को इस बार 1 नवंबर से खोली जाने की तैयारी की जा रही है। ऐसा फैसला पर्यटकों के रुझान को देखते हुए सरकार लेने जा रही है। इस मुद्दे पर HornbillTV ने उत्तर प्रदेश सरकार के वन मंत्री राज्य स्वतंत्र प्रभार डॉक्टर अरुण सक्सेना से खास बातचीत की है।
उत्तर प्रदेश में पर्यटन की अपार संभावनाएं हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ लगातार कहते रहे कि जो यूपी है टूरिज्म का हब का है और जाहिर सी बात है पर्यटन बढ़ेगा तो रोजगार भी बढ़ेगा, रोजगार बढ़ेगा तो राजस्व भी बढ़ेगा। हमारे साथ उत्तर प्रदेश सरकार के मंत्री, वन मंत्री डॉक्टर अरुण सक्सेना जी। सर, जिस तरह से जो नेशनल पार्क पहले बंद होते थे अब उसका अब जल्दी खोले जा रहे हैं। जाहिर सी बात है जिस तरह से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी कहते हैं कि टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए क्या माना जाए उसी की पहले ये है।
देखिए, माननीय मुख्यमंत्री जी हमेशा ही चाहते हैं टूरिज्म बढ़े। टूरिज्म बढ़ने से आसपास के लोगों को रोज़गार मिलता है और लोग जो खुश होते हैं वहाँ जाके और देख के। हमारे यहाँ भी जितने भी नेशनल पार्क हैं आम तौर पे 15 नवंबर से खुलते हैं। इस बार बारिश भी अब रुकी हुई है और हम कोशिश ये कर रहे हैं अंदर की सड़कें वगैरह ठीक करें ताकि लोगों को सफारी में दिक्कत ना हो और नेशनल पार्क पहली नवंबर से खोलने का हम पूरा प्रयास करेंगे और कोशिश यही रहेगी कि हमारे वहाँ के लोकल लोगों को रोज़गार मिले। हमारे गार्ड जो सफारी चालक हों, ड्राइवर्स हों, जिनकी गाड़ियाँ हों और जो गाइड हों, उन सबकी हम ट्रेनिंग भी कराएंगे और उन सबको लोकल लोगों को हम रखने में हमेशा प्राथमिकता देंगे। और हम कोशिश यही कर रहे हैं पहली नवंबर से हम अपना टूरिज्म सेशन शुरू करा दें।
सर, बहुत बड़ी बात कही कि पहली नवंबर से ये, ये शुरू करने जा रहे हैं। पर्यटकों को इस बार क्या सुविधाएं मिलेंगी आपकी तरफ से?
पर्यटकों को आमतौर पे एंट्री टिकट होता है पीटीआर में, वो नहीं बढ़ाया गया और दुधवा में भी जो पिछली बार था वही रखा गया है, कोई बढ़ोतरी नहीं हुई है। लेकिन हमने पिछली बार जब नहीं बढ़ाया, लेकिन आने वालों की संख्या दुगनी हो गई। हम चाहते हैं अब की बार भी हमने कोई पैसा नहीं बढ़ाया है, लेकिन हम चाहते हैं इस बार भी आने वाले लोगों की, पर्यटकों की संख्या बढ़े, लोग वहाँ आके आनंद उठाएं और हमारा यही है फुटफॉल बढ़े।
देखिए, आप उत्तर प्रदेश सरकार के वन मंत्री हैं डॉक्टर अरुण सक्सेना, जिनका साफ कहना है कि उनकी कोशिश है कि 1 नवंबर से पार्क खोल दिए जाएंगे और जाहिर सी जिन्हें, जिन्होंने बताया कि स्थानीय स्तर पर जो लोकल लोग हैं वहां पर उनको रोजगार मिलेगा। उत्तर प्रदेश सरकार का भी ड्रीम प्रोजेक्ट है कि जिस तरह से यूपी में टूरिज्म की संभावनाएं हैं, तो जिस तरह से ये यहाँ पे 1 नवंबर से खोला जा रहा है तो जाहिर सी बात है रोजगार बढ़ेगा, राजस्व बढ़ेगा, तो पर्यटन बढ़ेगा तो रोजगार भी बढ़ेगा और रोजगार बढ़ेगा तो सरकार को राजस्व में भी बढ़ेगा। वीडियो जर्नलिस्ट अनिल सैनी के साथ अनूप चौधरी, HornbillTV लखनऊ।